आपने एकसर दूलहे को लगजरी कार या हलिकॉप्टर से बरात लेकर जाने के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन राजिस्थान में एक ऐसे शाही शादी हुई है जिसमें दूलहा उट पर सवार होकर दूलहन लेने पहुँचा दूलहे के साथ बराती भी उट पर सवार थे 20 उटों पर सवार दूलहा और बराती दो घंटे में 7 किलोमेटर का सफर तैकर दूलहन के घर पहुँचे तरसल बाड में शहर के दान जी की होदी में दल सिंग के इंजिनियर बेटे मलेश राजगरू की शादी महाबार की रहने वाली सीता कवर के साथ शुकरवार को ही थी दूलहे के दादा की इक्षा थी कि पोते की बरात उटों पर निकले ऐसे में तैकी आ गया कि बरात उटों पर ही निकाली जाएगी इसके लिए बीदे पाश महीनों से इसके लिए तैयारी की जा रही थी दूलहे के पिता का कहना है कि उट से बरात निकालने का जिसने भी सुना उन्होंने इसकी काफी प्रशन सकी है सब लोग उन्हें बढ़ाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि आपने प्रवानी संस्कृति को वापस जिंदा कर दिया है तो वहीं दूल है मलेश राजगुरू का कहना है कि मेरे दादा पर द पहार सिंग की एक्षब पूरी करने और प्रवानी संस्कृति को जिंदा रखने के लिए हमने उटों पर बरात निकाली है इसके लिए मेरे परिवार पांच महीनों से तैयारी कर रहा था इसके लिए 20 उटों को मंगवाया गया था एक उट का 11,000 रुपे का खर्च आया है और सभी उटों पर 3,000,000 रुपे खर्च किये गए है तो वहीं या नोखी शादी पूरे इलाके में चर्चा का विशय भी बनी हुई है